बच्चों, आप सभी का आपके अपने Channel Sanskrit ki Pathshala में आज हम लेकर के आए हैं Class 10 का Chapter 10, जिसका नाम है भूकंप विभीषिका, अर्थात भूकंप की आपदा। अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को SUBSCRIBE कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आपने इस Chapter की पहले वाली video नहीं देखी है तो पहले वो देख लीजिएगा और उसके बाद प्रश्न उत्तर करिएगा। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। जो प्रश्न लिखे हुए हैं इनके उत्तर हमें संस्कृत भाषा में लिखने हैं। समस्त राष्ट्रम कीदृक् उल्लासे मग्नम आसीत्। जो समस्त राष्ट्र था, संपूर्ण राष्ट्र जो है किस उल्लास में मग्न था? तो समस्त राष्ट्रम नृत्य में, गीत में और संगीत में, तीनों उल्लास में उल्लासे मग्नम आसीत, इन तीनों में उल्लास मनाने में मग्न था। भूकंपस्य केंद्र बिंदु कः जनपदः आसीत्? भूकंप का जो केंद्र बिंदु था वो कौन सा नगर था? भूकंपस्य केंद्र बिंदु कच्छ जनपदः आसीत्। कौन सी जगह थी वो? कच्छ जनपद थी। कच्छ, कच्छ जो जगह थी वो भूकंप का केंद्र बिंदु था। पृथ्व्याः स्खलनात् किं जायते? जब पृथ्वी जो स्खलन होती है, स्खलन का अर्थ होता है जब वो अपने स्थान से हटती है तो क्या उत्पन्न होता है? तो पृथ्व्याः स्खलनात् महाकंपनम जायते, महाकंपन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समग्र विश्वः कः आतंकितः दृश्यते? जो संपूर्ण विश्व था वो किससे आतंकित दिखता था? समग्रम विश्वे अशांत पंचतत्वः। जब अशांत हो जाते हैं, पंचतत्व कौन से हैं हमारे? पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। जब ये तो आतंकित हो जाते हैं अर्थात अशांत हो जाते हैं ये, तो ये पांच तत्व जो हैं आतंकितः दृश्यतः, तो संपूर्ण जो विश्व है वो आतंकित दिखता है। केषां विस्फोटः अपि भूकंपो जायते? किसके विस्फोट से भूकंप पैदा होता है? ज्वालामुख पर्वतानाम, जो ज्वालामुखी पर्वतों के विस्फोट से भूकंपो जायते, भूकंप उत्पन्न होता है। कीदृशी भवनानि धराशायिनी जायन्ते? कैसे भवन जो है धराशायी हो गए थे? बहुभूकंप बहुभूमिकानि, जो बहुत बहुमंजिला इमारतें थीं, भवन थे, जो बहुमंजिला जो घर बने हुए थे, धराशायिनी जायन्ते, वो धराशायी हो गए थे। Next question, question number 2, स्थूल पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माण कुरुत। इसमें हमें प्रश्न का निर्माण करना है। तो पहला क्या है हमारा? क, इसमें दिया है भूकंप विभीषिका विशेषणे कच्छ जनपदः ध्वंसावशेषु परिवर्तितवती। तो इसमें ध्वंसावशेषु की जगह क्या आ जाएगा हमारा? केशु। अगला है वैज्ञानिकः कथयन्ति यत् पृथ्व्या अंतर्गर्भे पाषाणशिलानां संघर्षेण कंपनं जायते। तो वैज्ञानिकः की का जगह आ जाएगा हमारा के।
अगला है विवशः प्राणिनः आकाशे पिपीलिकाः इव निहन्यते। आकाशे की जगह आ गया हमारा कुत्र। एतादृशी भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्रे घटितः, तो एतादृशी की जगह आ गया हमारा कीदृशी। तदिदानीं भूकंप कारणम विचारणीयम तिष्ठति, और भूकंप कारणम की जगह हमारा क्या आ गया? किम। तो क्वेश्चन टू हमारा कंप्लीट हो गया। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें क्या करना है? भूकंप विषय, भूकंप के विषय में हमें पाँच वाक्य लिखने हैं। तो पहला वाक्य क्या है हमारा? भूकंपः एका विभीषिका अस्ति। भूकंप क्या है? एक आपदा है। अनेन महाविनाशः भवति, जिसमें बहुत ज्यादा विनाश होता है। भुवः कंपनम भूकंपः कथ्यते, जब भूमि जो है कंपित होती है तो उसे भूकंप कहते हैं। मानवः भूकंप निवारणे अक्षमः अस्ति, जो मानव है वो भूकंप के निवारण में अभी अक्षम है। एतद् अर्थम सार्वभौमिकी जागरूकता आवश्यकी वर्तते, इसमें जो है सभी को जागरूक होने की आवश्यकता है। तो ये हमारा भूकंप के विषय में पाँच वाक्य लिखने थे, वो पूरे हो गए। अगला क्वेश्चन है हमारा कोष्ठकेषु दत्तेषु धातुषु निर्देश अनुसारम परिवर्तनम विधाये रिक्त स्थानानि पूरयत, कि जैसे कोष्ठक में ये जो शब्द दिए हुए हैं, धातु जो दी हुई है, उनको निर्देश के अनुसार परिवर्तन करना है और रिक्त स्थान को भरना है। पहला क्या है? समग्रम भारतम उल्लासे मग्नः, तो अस धातु लट लकार में क्या बनेगा? अस्ति। अगला है भूकंप विभीषिका कच्छ जनपदम विनष्टम, क्र प्लस त्वतु प्लस नीप क्या बनेगा हमारा? कृतवती। अगला शनेव प्राणिनः गृह विहीनः, तो भू प्लस लंग लकार में प्रथम पुरुष बहुवचन में क्या बनता है भू धातु का? अभवन। अगला है शांतानि पंचतत्वानि भूतलस्य योगक्षेमाभ्याम और भू प्लस लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में भवन्ति। अगला है मानवः डैश यत् बहुभूमिक भवन निर्माणम करणीयम न वा, तो इसमें क्या करना है? पृच्छ धातु में लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन बनाना है, तो पृच्छन्ति हो गया इसका। अगला है नदी वेगेन ग्रामः तद उद्रे डैश अर्थात सम प्लस आ उपसर्ग विष धातु और विधिलिंग लकार में प्रथम पुरुष एक वचन में क्या बनेगा हमारा? समाविशेयु। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ गए। अब इसमें क्या करना है? संधि संधि विच्छेदम च कुरुत, या तो संधि करनी है या संधि का विच्छेद करना है, उसे तोड़ करके लिखना है। तो पहला क्या है? क किंच, किंच को कैसे लिखेंगे? किम प्लस च।
और नगरम प्लस तू क्या बनेगा हमारा? नगरंतु। विपनम च तो विपनम प्लस च। किम प्लस नु क्या बना? किन्नु। भुज नगरंतु क्या बना? भुज नगरम प्लस तु। और सम प्लस च क्या बना? संचय। ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया इसका अ पार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। आ है विसर्ग संधि नियम अनुसारम। विसर्ग संधि क्या करना है हमें इसमें? नियम के अनुसार करना है कैसे? जैसे पहला है शिशु अस्तु तो शिशु प्लस तु। अगला क्या बना? विस्फोट प्लस अपि क्या बना? विस्फोटर अपि। सहस्रोशो अन्ये, सहस्त्रशः प्लस अन्ये। विचित्रो अयम का क्या बना? विचित्र प्लस अयम। और भूकंप जायते का बना भूकंप जायते। और वामन कल्प प्लस एव, वामन कल्प एव का क्या हुआ? विसर्ग संधि करा हमने इसका तो वामन कल्प प्लस एव। तो ये हमारा क्वेश्चन फिफ्थ का आ पार्ट कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसमें हमें क्या करना है? क स्तंभे पदानी दत्तानी, जो क स्तंभ में शब्द दिए हुए हैं, ख स्तंभे विलोम पदानी तयोः संयोगम कुरुत, इनका हमें मिलान करके दिखाना है। तो पहला है संपन्नम। संपन्नम का विलोम क्या होगा? विलोम का अर्थ होता है उसका उल्टा या विपरीत उसका। संपन्नम का क्या हो गया? विपन्नम। अगला है ध्वस्त भवनेशु, तो नवनिर्मित भवनेशु। निसरंती भी का क्या बना? प्रविशंति भी। और निर्माय का क्या बन गया हमारा? विनाश्य। शणेव का क्या बना? सुचिरणेव। और इसका अ पार्ट देखते हैं। इसमें क्या करना है? क स्तंभे पदानी दत्तानी, ख स्तंभे समानार्थक पदानी तयोः संयोगम कुरुत। इसमें समानार्थक पद से मिलाना है। समानार्थक होते हैं सेम वर्ड्स जो होते हैं हमारे पर्यायवाची। पर्याकुलम का क्या हो गया हमारा? व्याकुलम। विशीर्णः का हो गया नष्टः। उद्गिरंतः का हो गया प्रकटंतः। विदार्य का संत्रोट्य। और प्रकुपिताम का हो गया हमारा क्रोध युक्ताम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन पे आ गए अब हम। क्वेश्चन नंबर सेवन का अ पार्ट। इसमें क्या करना है? उदाहरणम अनुसृत्य, उदाहरण को देख करके, जैसा कि उदाहरण में दिया हुआ है, प्रकृति प्रत्ययो विभागम कुरुत, प्रकृति और प्रत्यय का विभाग करना है। तो पहला क्या हुआ? धृतवान। जैसा उन्होंने एग्जाम्पल में दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है ये कि परि प्लस व्रत प्लस त्वतु प्लस नीप, इस तरह से हमें करके दिखाना है। तो धृतवान का क्या हुआ? धृ प्लस त्वतु।
अगला हसन का क्या हुआ? हस प्लस क्षत्रि। विशीर्णा का एग्जाम्पल दिया है, जैसे वी प्लस श प्लस त, और इसमें क्या मिल गया हमारा? टाप, विशीर्णा बन गया। प्रच क्या बना? प्रचलंती का प्र प्लस चल प्लस क्षत्रि और प्लस नीप। अगला हतः, हतः का क्या बना? हन प्लस त। तो ये हमारा सेवेंथ का अ पार्ट पूरा हो गया। अगला है आ पार्ट, इसमें क्या करना है? पाठात विचित्य समस्त पदानि लिखत, कि पाठ में से इसमें समस्त पद लिखने हैं इसके। तो महत च तत्कंपनम क्या बना? महाकंपनम। दारुणा च सा विभीषिका, दारुण विभीषिका। ध्वस्तेषु च तेषु भवनेषु ध्वस्त भवनेषु। प्राक्तने च तस्मिन् युगे प्राग्युगे। महत् च तत्राष्ट्रम तस्मिन् महाराष्ट्रे। तो यहाँ पर हमारे Chapter के Question Answer कंप्लीट होते हैं Chapter 10 के। अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, जिससे आपको नए videos के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर ज़रूर करिएगा और नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।